नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का u dise plus portal में सत्र 2024-25 में विद्यार्थियों की जानकारी को किस तरीके से भरना है, तो प्रोग्रेशन का कार्य कैसे करना है, उसे संबंधित आज का यह वीडियो है। शासन की ओर से एक निर्देश प्रसारित हुआ था कि सभी विद्यालय प्रोग्रेशन के कार्य को जल्द से जल्द करेंगे, तो यह कार्य कैसे करना है उसे हम आज समझते हैं। तो यहाँ पे u dise plus का जो लिंक है वहाँ पे हमें गूगल में जाके सर्च कर लेना है, और डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। उसके पश्चात यहाँ पे लॉगिन फॉर ऑल मॉड्यूल पे क्लिक करने के पश्चात यहाँ पे अलग-अलग जो सेक्शन है उसे दिया है। तो यहाँ पे हम student module यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे अपना जो स्टेट है उसका चुनाव कर लेंगे और उसके बाद गो पे क्लिक करेंगे। इस तरीके से इंटरफेस हमारे सामने आता है। तो यहाँ पे आपका जो भी यूज़र आईडी है और पासवर्ड है यहाँ पे डाल लेंगे। उसके पश्चात कैप्चा कोड डाल लेंगे, लॉगिन पे क्लिक करते हैं। तो इस तरीके से हमारे सामने इंटरफेस आ जाता है। करंट एकेडमिक ईयर 2024-25 और स्नैपशॉट 2023-24, ये पिछले सत्र 2023-24 में जो भी डाटा हमने भरा था वह। तो इस सत्र में प्रोग्रेशन का कार्य करना है, उसके लिए हमें करंट एकेडमिक ईयर 2024-25 पे ही क्लिक करना है। इस तरीके से क्लिक करते हैं तो स्कूल इन्फॉर्मेशन, जो भी आपका स्कूल से संबंधित इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे दिख जाएगा, इसे चेक कर लेंगे। और अगर ये इन्फॉर्मेशन गलत है तो please ensure the above mention information correct them if any inconsistency found from the, यहाँ पे लिंक दिया है, यहाँ से आप करेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्लोज पे क्लिक कर देते हैं। इस तरीके से हमारे सामने इंटरफेस आता है। लेफ्ट साइड में जो एरो का निशान दिख रहा है, अगर मोबाइल पे काम करते हैं तो इस तरीके से यहाँ पे दिखेगा। यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शन है, school dashboard, school profile, school privilege, list of all student, section management, section shift. तो यहाँ पे प्रोग्रेशन एक्टिविटी दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक करते हैं क्योंकि हमें प्रोग्रेशन का कार्य करना है। तो इस तरीके से progression module ऑप्शन आ जाता है। प्रोग्रेशन यूज़र मैनुअल यहाँ से देख पाएंगे, view summary, progression summary, section wise और फाइनलाइज प्रोग्रेशन। तो फाइनलाइज का प्रोग्रेशन का कार्य हमें तब तक नहीं करना है जब तक कि हम पूरी जानकारियों को अपडेट ना कर दे, विद्यार्थियों से संबंधित सभी विद्यार्थियों का प्रोग्रेशन ना हो जाए तब तक हमें फाइनलाइज नहीं करना है। इस बात की, इस बात का ध्यान रखना है। तो यहाँ पे progression module गो पे हम क्या करते हैं, क्लिक करते हैं। उसके पश्चात यहाँ पे सेलेक्ट क्लास और सेक्शन सेलेक्ट कर लेंगे। उसके पश्चात गो पे क्लिक करेंगे।
तो इस तरीके से हमारे सामने इंटरफेस आता है। यहाँ पे student basic detail, progression status 2023-24 पिछले सत्र का, और eligible promoted class and section status, progression on कौन से डेट में प्रोग्रेस किया गया है, एक्शन, इस तरीके से ऑप्शन है। तो एक स्टूडेंट्स का हमने डाटा को जो प्रोग्रेशन एक्टिविटी है उसको कंप्लीट किया था। यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि 2023-24 के डाटा को progression module के माध्यम से क्या करना है, हमें दो हज़ार चौबीस पच्चीस में प्रमोट करना है स्टूडेंट के जो डाटा है उसे। तो तेईस चौबीस का जो भी डाटा है उसे भरना होगा हमें। तो अगला स्टूडेंट यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे जो ऑप्शन है प्रोग्रेशन स्टेटस तेईस चौबीस में, यह जैसे कि एक स्टूडेंट है, यहाँ पे प्रोग्रेशन स्टेटस यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे चार प्रकार के ऑप्शन आते हैं, promoted, passed with examination, not promoted, not passed, repeater. तो पहला ऑप्शन अगर प्रमोटेड कर दिया गया है, एग्जाम के थ्रू पास हुआ है तो पहला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। दूसरा not promoted, not passed, repeater, अगर पास नहीं हुआ है, प्रमोट नहीं किया गया है, रिपीटर है, उसी क्लास में है तो सेकंड ऑप्शन क्लिक करेंगे। और प्रमोटेड पास्ड विदाउट एग्जामिनेशन, अगर प्रमोट कर दिया गया है बिना एग्जाम के तो तीसरा ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। और अगर डिसकंटिन्यू बिफोर एग्जामिनेशन, अगर विद्यार्थी जो है डिसकंटिन्यू है, एग्ज़ाम बिफोर एग्ज़ाम के पहले ही विद्यालय नहीं आ रहा है कंटिन्यू, तो डिसकंटिन्यू पे ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे जो विद्यार्थी है वह प्रमोटेड है, पास्ड विथ एग्जामिनेशन। उसके बाद है अगला मार्क्स इन परसेंटेज, 2023-24 में उसको उसको कितना मार्क्स मिला है उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। जो पिछले साल का डाटा है उसे भर लेंगे हम यहाँ पे इस तरीके से। और number of days school attended, 2023-24 में विद्यार्थी जो है कितने दिन विद्यालय आया है उसे यहाँ से भर लेंगे। उसके बाद है स्कूलिंग स्टेटस, 2024-25 में क्या है उसका स्टेटस, तो स्टडिंग इन सेम स्कूल, अगर उसी विद्यालय में पढ़ रहा है तो पहला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। Left school with TC without TC, तो यहाँ पे जो भी कंडीशन अप्लाई होता है आपके स्टूडेंट के अनुरूप तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। चूँकि यह विद्यालय, यह विद्यार्थी जो है इसी विद्यालय में पढ़ रहा है तो स्टडिंग इन सेम स्कूल यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अगला ऑप्शन जो है एलिजिबल प्रमोटेड क्लास, कौन से क्लास के लिए इसे प्रमोटेड किया गया है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे इस तरीके से। यहाँ पे अपडेट और करेक्शन का ऑप्शन है तो यहाँ पे अपडेट पे क्लिक कर लेंगे। तो student details updated successfully okay पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से चार आठ दो हज़ार चौबीस टाइम दिखा रहा है यहाँ पे।
इस तरीके से यह स्टूडेंट का डाटा जो है यहाँ पे अपडेट हो जाता है, प्रोग्रेशन एक्टिविटी कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पे पहले स्टूडेंट का देख पा रहे हैं, थोड़ी देर में यहाँ पे आ, क्लास जो है सिक्स का था वह सेवेंथ पे क्या है इसका प्रोग्रेशन हो चुका है। तो इस तरीके से सभी विद्यार्थियों का हमको जो डाटा है उसे क्या करना है, प्रोग्रेशन एक्टिविटी में जाके कंप्लीट करना है। तो बहुत ही आसानी से इस तरीके से आप प्रोग्रेशन एक्टिविटी के आगे इस कार्य को कर सकते हैं। यह सब कार्य करने के बाद हमें अगला कार्य जो है ऐड इंपोर्ट नए बच्चों का करना है। तो जब तक यह प्रोग्रेशन का कार्य नहीं हो जाता तब तक ऐड और इंपोर्ट का कार्य हम नए स्टूडेंट के लिए नहीं कर सकते, यह बात ध्यान रखना है।
progression module कंप्लीट करने के बाद ही हम पिछले वर्ष की भांति प्रत्येक विद्यार्थी का एड इंपोर्ट नए बच्चों का जो करना है वह कर पाएंगे। साथ ही साथ हर बच्चे का जनरल प्रोफाइल, एनरोलमेंट प्रोफाइल और स्टूडेंट फैसिलिटी प्रोफाइल संबंधित जानकारी को अपडेट कर पाएंगे। तो आशा करते हैं कि आज का वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगले जो कार्य कैसे करना है u dise में, उससे संबंधित वीडियो आप सभी के साथ हम जल्द ही साझा करेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.